See dear student, today we will solve word problem. Okay, Usha needs 5140 rupees for purchasing a wrist watch. Usha को एक wrist watch खरीदनी थी, कलाई पे पहनने वाली घड़ी खरीदनी थी। उसके लिए उसे कितने रुपीज़ की ज़रूरत थी? 5140। उसके पास ऑलरेडी 2795 रुपीज़ तो थे। तो अब आपको ये बताना है कि उसे कितने रुपए की और ज़रूरत है, ठीक है। तो देखिए जो टोटल कॉस्ट है उसे लिखेंगे, फिर अगर आप Subtraction कर देंगे जितने रुपीज़ उषा के पास हैं तो आपको पता पड़ जाएगा कि उसे कितने रुपीज़ की ज़रूरत है, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को एक दूसरे एग्जाम्पल से भी सपोज करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज करिए एक चॉकलेट है जो टेन रुपीज़ की है, ठीक है, आपके पास सिर्फ सेवन रुपीज़ हैं। तो क्वेश्चन बेसिकली आपसे ये पूछ रहा है कि how much money does you want more, आपको और कितने रुपीज़ की ज़रूरत पड़ेगी चॉकलेट खरीदने के लिए। तो आपको क्या करना है, टेन रुपीज़ की चॉकलेट है, सेवन रुपीज़ आप पे ऑलरेडी हैं, अगर आप Subtraction कर देंगे तो आपको पता पड़ जाएगा कि आपको थ्री रुपीज़ मोर चाहिए, ठीक है। सेम हुआ इस क्वेश्चन में, उषा के पास जितने रुपीज़ थे अगर आप Subtraction कर देंगे वो वॉच की कॉस्ट से तो आपको पता पड़ जाएगा उसे कितने और चाहिए, ठीक है। Next see here, 8953 people, इतने लोग एक एग्ज़ाम में बैठे, ठीक है, ये एग्ज़ाम में बैठे और इनमें से 4588 पास हो गए, ठीक है। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि अगर टोटल लोग इतने थे, पास इतने हो रहे हैं, तो बताओ फेल कितने लोग हो गए, ठीक है। तो सी here आपको पता है कि टोटल नंबर ऑफ पीपल क्या है, जितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, टोटल लोगों ने दिया था 8953 लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। पास जितने बच्चे हो गए थे अगर आप उन्हें Subtraction कर देंगे तो आपको पता पड़ जाएगा कि कितने बच्चे फेल हैं। तो ये इजी है ना, आपको टोटल बच्चों में से क्या करना है, जितने बच्चे पास हैं उन्हें माइनस कर दो तो आपको पता पड़ जाएगा कि एग्ज़ाम में कितने बच्चे फेल हैं। ये आपका निकल के आ जाएगा। Okay, next see here question third, the sum of two number is 6400, one of them is 2799, तो फाइंड द अदर नंबर। क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि कोई भी दो नंबर को जोड़ा, सम यानी कि दो नंबर को जब ऐड किया तो हमारा आया 6400। अगर उनमें से एक नंबर ये है तो बताओ दूसरा नंबर क्या होगा। इसे एक इजी एग्जांपल से समझे। सपोज करो दो नंबर को ऐड किया और आपका आंसर सेवन आया, ठीक है, दो नंबर को जोड़ने पे सेवन आ रहा है, उनमें से एक नंबर फोर है तो बताओ दूसरा नंबर क्या होगा। सिंपल सी बात है, जो टोटल है उसमें से जो आपको एक नंबर गिवन है उसे माइनस कर दो तो आपको पता पड़ जाएगा सेवन में से फोर गया, कितने बचे थ्री, तो आपको पता पड़ जाएगा कि दूसरा नंबर ज़रूर थ्री होगा, क्योंकि जब हम थ्री और फोर को ऐड करते हैं तभी तो आपका सेवन बनता है, है ना।
ठीक है, सिमिलर वे में इसे करते हैं। देखिए टोटल क्या था, दो नंबर को ऐड करने पर टोटल आपका आ रहा है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड। एक नंबर ये है two thousand seven hundred ninety nine, तो आप इसे सब्ट्रैक्ट कर दो और आपको पता पड़ जाएगा कि वो दूसरा नंबर क्या है जिसे ऐड किया होगा two thousand seven ninety nine में, तब हमारा आया सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड। ठीक है, next see here there are six thousand five hundred forty two seat in a stadium. एक स्टेडियम है जहाँ पे स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं, वहाँ एक स्टेडियम है। तो आपको ये दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे लोग हैं। तो यहाँ पे टोटल सीट कितनी थी, बैठने के लिए कितनी सीट थी, six thousand five hundred forty two. ठीक है, एक पर्टिकुलर डे पे कोई मैच हुआ होगा तो वहाँ पे क्या हुआ, इतनी ऑडियंस आई कि three thousand seven hundred fifty five seat भर गई। ठीक है, एक दिन। तो आपसे ये पूछा है कितनी सीट हैं जो खाली हैं, वैकेंट में मतलब खाली हैं, है ना। तो इजी है बहुत। टोटल सीट कितनी थी स्टेडियम में, टोटल थी six thousand five hundred forty two. अच्छा, जिन सीटों पे ऑडियंस बैठ गई वो ऑक्यूपाइड हो गई, ऑक्यूपाइड मतलब घेर ली, है ना। तो अगर आप जो टोटल सीट थी उनमें से जितने पे लोग बैठ गए ऑडियंस उन्हें सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो आपको पता पड़ जाएगा कितनी सीटें जो अभी भी स्टेडियम में खाली पड़ी हुई हैं। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं। सपोज करिए एक हॉल है, है ना, एक मूवी हॉल है और उसमें फिफ्टीन सीट है। ठीक है, मान लेते हैं एक मूवी हॉल में फिफ्टीन सीट है। एक पर्टिकुलर दिन पे कोई मूवी लगी, तेलुगु मूवी, और ऑडियंस कम थी, तो सिर्फ वहाँ पे क्या हुआ, टेन, टेन सीट ही भरी। तो आपसे अगर पूछा जाए कि how many seat were vacant, कितनी सीटें जो खाली रह गई, तो बहुत ईजी है, टोटल सीट में से जितनी भर गई उतनी आपको सब्ट्रैक्ट करनी और आपको पता पड़ जाएगा कितनी हैं जो वैकेंट है, यानी कि अभी भी खाली पड़ी हुई हैं। ईजी है।